चलिए आज बात करते हैं प्रोटॉन की खोज की शुरुआत किस प्रकार से हुई एनोड किरणों के रूप में। तो हम लोगों ने इससे पहले के लेक्चर्स में जाना कि इलेक्ट्रॉन्स की खोज कैसे हुई। सबसे पहले किस प्रकार से पता चला एक विसर्जन नलिका प्रयोग के द्वारा कि परमाणु के घटक के रूप में इलेक्ट्रॉन या ऋणावेशित कण होते हैं, है ना। उसी प्रकार से किस प्रकार से पता चला कि धनावेशित कण जिन्हें एनोड किरणें कहा जाता है वही क्या होती हैं, परमाणु के घटक के रूप में प्रोटॉन होती हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि कौन सा प्रयोग इसके लिए हुआ जिससे इसकी शुरुआत हुई, प्रोटॉन की खोज की शुरुआत हुई। तो देखिए, गोल्डस्टीन ने 1886 में एक प्रयोग किया, विसर्जन नलिका प्रयोग से ही संबंधित था, बस उसे कुछ अलग तरीके से किया। तो देखिए, उन्होंने इस प्रयोग में ये तो जो बैटरी के पॉजिटिव सिरे से जुड़ा है ये तो एनोड है, ये वैसे का वैसा ही रखा जैसे हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन की खोज वाले एक्सपेरिमेंट में देखा था। लेकिन जो इन्होंने कैथोड यहाँ पर यूज किया उसे बना दिया इन्होंने छिद्रित कैथोड। ठीक है, नेगेटिव सिरे से जुड़ा है बैटरी के, तो यानी कि इसमें कुछ छेद किए गए कैथोड में, ये चेक करने के लिए कि अगर इन गैस के कणों से ऋणावेश की उत्पत्ति हो सकती है तो यहाँ पर धनावेश भी तो होना चाहिए या हो सकता है। तो ये चेक करने के लिए इन्होंने इस प्रकार से सेटअप को बनाया। और ये क्या है, ये है निर्वात पंप। निर्वात पंप क्यों यूज होता है या फिर वैक्यूम पंप क्यों यूज होता है, ताकि जो इस नलिका के अंदर गैस भरी हुई है उस पे जो दाब है उसको हम क्या कर सकें, कम कर सकें या परिवर्तित कर सकें, है ना, इसी के लिए। तो जो बैटरी हम लोग लेंगे या वोल्टेज हम लोग लेंगे वो क्या होगी, उच्च वोल्टता होगी, या हम इसे बोल सकते हैं उच्च विभव स्रोत। और ये तो हमको पता ही है, हम नलिका के अंदर निम्न दाब वाली गैस का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से जब हमने इस बैटरी को ऑन किया या फिर इस जो सेटअप है या फिर जो ये इलेक्ट्रोड्स हैं इनको हम लोगों ने क्या दिया, हम लोगों ने इनमें हाई वोल्टेज दी। तो क्या होता है कि कुछ कण इन छिद्रों के द्वारा या फिर कुछ रेज हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, तो इन छिद्रों के द्वारा बाहर की ओर निकलने लगी कुछ किरणें। जैसे कि हम लोगों ने पहले वाले प्रयोग में क्या देखा था कि कैथोड किरणें उत्पन्न हो रही थी, वैसे ही यहाँ पर कुछ प्रतिदीप्त किरणें यानी कि ल्यूमिनस रेज क्या होने लगी, कैथोड की तरफ आने लगी। ठीक है, और ये किसके विपरीत दिशा में थी? ये थी कैथोड रेज की विपरीत दिशा में। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ये कुछ धनावेशित ही होंगी। क्यों? क्योंकि ये इनकी विपरीत दिशा में जा रही हैं और किधर को जा रही हैं? उस तरफ़ जा रही हैं जहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, यानी कि ऋणावेश है। और ऋणावेश की तरफ़ आकर्षित कौन होता है? जो धनावेश होगा या फिर उसके विपरीत आवेश होगा। तो इस प्रयोग के माध्यम से पता चल पाया कि कुछ धन किरणें भी होती हैं, जिन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? जिन्हें बोला जाता है एनोड किरणें, या फिर इन्हीं को कैनाल किरणें भी बोला जाता है। तो यहाँ पर हमें ये बात जानना ज़रूरी है कि जो ये कैनाल किरणें या एनोड किरणें या धन किरणें होती हैं, इनकी उत्पत्ति कहाँ से होती है? जैसे जो कैथोड किरणें थी, उनकी उत्पत्ति तो कैथोड से हो रही थी, लेकिन जो एनोड किरणें होती हैं, उनकी उत्पत्ति एनोड से ना होकर एनोड और कैथोड के बीच के स्थान से इनका उत्सर्जन होता है। ऐसा किस प्रकार से हो रहा होता है? तो देखिए, जो ये कैथोड किरणें होती है ना, तो ऐसा माना जाता है कि ये विसर्जन नलिका के अंदर जो गैस के कण हैं उनसे टकरा जाती है, और जब उनसे टकरा जाती हैं तो वे उनसे इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाल देती हैं। अब जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएँगे तो उसमें बचेगा क्या? उसमें बचेंगे धनावेश, और वहीं से उत्पत्ति हो जाएगी इन धन किरणों की या इन धन कणों की। तो इस प्रयोग के माध्यम से एक बात और पता चल गई कि ऋणावेश होने के साथ साथ ही परमाणु में धनावेश भी होता है। आगे चल के हम लोग रदरफोर्ड के प्रयोग में देखेंगे कि उन्होंने किस प्रकार से प्रोटॉन की खोज की थी। ये एक प्रयोग था जिससे केवल हमें इतना पता चला कि इस विसर्जन नलिका में ऋणावेशों के साथ साथ धनावेशित कण भी हैं या धन किरणें भी हैं, जिन्हें हम एनोड किरणें बोल रहे हैं। ठीक है, तो अभी हम लोग जान लेते हैं कि एनोड किरणों के गुणधर्म क्या-क्या होते हैं। तो एनोड किरणों के गुणधर्म में सबसे पहला जो गुण है वह यह है कि धनावेशित कण का जो द्रव्यमान है या फिर जो एनोड कण है उनका द्रव्यमान कैथोड किरण नलिका में उपस्थित गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है, जबकि जो कैथोड किरणें होती हैं उनका जो द्रव्यमान है वह गैस की प्रकृति पर या फिर जो धात्विक जो इलेक्ट्रोड्स लगे हैं उन पर उनके बदलने से परिवर्तित नहीं होता है, है ना, क्योंकि वह कहाँ से उत्पन्न हो रहे होते हैं? वह कैथोड से उत्पन्न होते हैं। जबकि जो ये धनावेशित कण हैं ये कहाँ से उत्पन्न हो रहे हैं? तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि ये कैथोड और एनोड के बीच के स्थान से उत्सर्जित होते हैं। जब जो ये कैथोड किरणें हैं वे टकराती हैं किससे? वायु से, इसमें उपस्थित गैस से या गैस के कणों से, ठीक है, तो वे इलेक्ट्रॉनों को बाहर कर देती हैं और जिससे बच जाते हैं धनावेश या धनात्मक कण, और इससे बनती हैं धन किरणें या फिर एनोड किरणें। तो ये डिपेंड करती हैं इसमें भरी हुई गैस की प्रकृति पर।
दूसरा पॉइंट है कि इनकी कणीय प्रकृति होती है, यानी कि अगर इनके मार्ग के बीच में जो ये किरणें हैं, इनके मार्ग के बीच में एक कुछ पंखे नुमा चक्र रख दिया जाए तो ये भी क्योंकि कणीय प्रकृति है तो ये भी घूमना प्रारंभ कर देंगे। तो इसलिए जो इनकी प्रकृति है वह क्या कहलाती है? कणीय प्रकृति कहलाती है। ठीक है, एक और इनका ये गुण है कि ये विद्युत और चुंबकीय क्षेत्रों की उपस्थिति में एनोड किरणों का विक्षेपण हो जाता है। वो तो कैथोड किरणों का भी होता है, ठीक है, और किस तरफ होता है? जिस तरफ उनके विपरीत कोई आवेश हो, ठीक है। तो इस प्रकार से ये विक्षेपित हो जाती हैं किसकी उपस्थिति में? इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की उपस्थिति में, जो कि किधर की तरफ विक्षेपित हो जाएंगी? कैथोड किरणों की विपरीत दिशा में विक्षेपित होंगी, क्योंकि कैथोड किरणें क्या हैं? ऋणावेशित कण के रूप में हैं, जो कि धनात्मक चार्ज की तरफ क्या होती हैं? आकर्षित होती हैं। जो एनोड किरणें हैं वे धनावेशित कण हैं, तो ये किधर साइड आकर्षित होंगे? ये होंगे ऋणात्मक आवेश की तरफ आकर्षित। तो इन दोनों की जो विक्षेपण की दिशा है वह भी क्या हो जाएगी? विपरीत हो जाएगी। एनोड किरणों का एक और गुण ये है कि कुछ धनावेशित कण विद्युत आवेश की मूल इकाई के ही गुणक होते हैं। जैसा चार्ज हमने इलेक्ट्रॉन में देखा था Q equals to N into E, वैसे ही, ठीक है। लेकिन जो इन पर आवेश होगा वह कैसा आवेश लगेगा? वह लगेगा धन आवेश। जबकि जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उन पर कैसा आवेश होगा? उन पर होगा ऋण आवेश, ठीक है। तो इस प्रकार से ये थे एनोड किरणें, जिसका हमें पता चला कि ये धन किरणें होती हैं, है ना, और परमाणु के घटक के रूप में शामिल होती हैं। इसको प्रोटॉन नाम कैसे मिला और इसके लिए और क्या अन्य प्रयोग किए गए, ये अब हम अगले लेक्चर्स में बात करेंगे। तब तक आप इतना अच्छे से पढ़ लीजिए और रिवीजन करते रहिए।
आज हम बात करेंगे कि न्यूट्रॉन की खोज किस प्रकार से हुई या डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन। हम लोगों ने अभी तक देखा कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की खोज किस प्रकार से हुई और इन्हें परमाणु में किस रूप में वितरित बताया गया। तो हम लोगों ने ये देखा था कि नाभिक होता है, नाभिक के अंदर क्या होता है, संपूर्ण धनावेश होता है, अर्थात प्रोटॉन्स होते हैं, और इसके चारों ओर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वे चक्कर लगाते हैं किसी भी परमाणु में। ये निष्कर्ष निकले थे विभिन्न परमाणु मॉडलों के बेसिस पर, है ना। लेकिन कुछ समय के बाद, लगभग 1919 या 20 के करीब, रदरफोर्ड ने एक चीज इसमें नोटिस की। उन्होंने पाया कि हाइड्रोजन के परमाणु के अलावा बाकी के जितने भी परमाणु हैं उनमें जो परमाणु का द्रव्यमान होता है वह केवल प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के द्वारा नहीं समझा जा सकता है, क्योंकि किसी भी परमाणु में एक बात तो हमको मालूम है कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका द्रव्यमान होता है नगण्य, प्रोटॉन की तुलना में तो नगण्य ही होता है, है ना। और जो प्रोटॉन होते हैं उनमें इकाई द्रव्यमान जो पाया जाता है वह कितना होता है? वह होता है 1.67 into ten to the power minus twenty four gram, इतना ही होता है, है ना। तो प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना हो गया? ये हो गया 1.67 into ten to the power minus twenty four gram या फिर 1.67 into ten to the power minus twenty seven kilogram, ठीक है। तो ये देखा गया कि जब हम हाइड्रोजन के अलावा अन्य परमाणुओं को लेते हैं, अन्य तत्वों के परमाणुओं को लेते हैं, तो केवल प्रोटॉनों और इलेक्ट्रॉनों के द्रव्यमानों के आधार पर संपूर्ण परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात नहीं किया जा सकता है। जैसे कि अगर हम उदाहरण लें हीलियम परमाणु का, तो देखिए जो हीलियम होता है उसका परमाणु क्रमांक होता है दो। इसका मतलब है इसमें जो प्रोटॉनों की संख्या है वह कितनी हो जाएगी? वह भी होनी चाहिए दो, है ना। तो इसमें हो गए दो प्रोटॉन इसके नाभिक में, ठीक है। तो इसका परमाणु हम लोग बना लेते हैं, किस प्रकार से बनेगा। तो देखिए ये हो गया नाभिक और इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे, चक्कर लगाएँगे, ठीक है। तो इसमें कितने प्रोटॉन हैं? इसमें हैं दो प्रोटॉन, ठीक है। और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं? इसमें हैं दो इलेक्ट्रॉन। तो इस प्रकार से कुछ ये हीलियम का परमाणु बन गया, ठीक है। अब देखिए जो हीलियम है उसके नाभिक में जो प्रोटॉन है वे कितने हैं? दो हैं। और हमको मालूम है कि इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान तो नगण्य होता है, तो हम प्रोटॉनों के द्रव्यमान से ही इसको कैलकुलेट करना चाहिए, ठीक है। तो जब इसकी कैलकुलेशन की गई कि हीलियम परमाणु का द्रव्यमान कितना होना चाहिए, तो इसके अकॉर्डिंग तो कितना आना चाहिए, अगर इसमें दो प्रोटॉन हैं तो इसका जो परमाणु द्रव्यमान है वो होना चाहिए दो एटॉमिक मास यूनिट के जितना, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये आया चार एटॉमिक मास यूनिट के बराबर। तो इसका क्या मतलब समझा जाए, जब इसमें केवल दो ही प्रोटॉन है तो इसका एटॉमिक मास तो दो एटॉमिक मास यूनिट ही होना चाहिए, लेकिन अब ये चार कैसे आ गया? तो इसके लिए एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था जेम्स चैडविक, और इन्हीं को न्यूट्रॉन की खोज का वास्तविक श्रेय दिया जाता है। तो इन्होंने 1932 में एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें इन्होंने बेरिलियम धातु की पतली सी पन्नी पर अल्फा कणों की बमबारी करवाई और उसमें से इन्होंने पाया कि कुछ उदासीन कण उत्सर्जित हो रहे हैं
जिनका द्रव्यमान लगभग प्रोटॉन के द्रव्यमान के ही जितना होता है।
देखिए, जो आवेश होता है किसी परमाणु का, वो तो ऋणावेश और धनावेश के द्वारा क्या हो जाता है, संतुलित हो जाता है, है ना। लेकिन किसी परमाणु का जो संपूर्ण द्रव्यमान होता है वह उसके नाभिक में स्थित होता है और नाभिक में ही पाए जाते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो ये सभी जो खोज हो पाई ये जेम्स चैडविक और अन्य वैज्ञानिकों की मदद से हो पाई, लेकिन इसका वास्तविक श्रेय चैडविक को ही जाता है। तो अब हमको ये भी मालूम पड़ गया कि जो परमाणु होता है उसका एक अवपरमाण्विक कण न्यूट्रॉन भी होता है, जो कहाँ उपस्थित होता है, ये उपस्थित होता है नाभिक में। किसके साथ में? प्रोटॉन के साथ में।
और इनका द्रव्यमान कितना होता है? लगभग प्रोटॉन के ही जितना इनका द्रव्यमान होता है। तो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना हो गया? न्यूट्रॉन का द्रव्यमान हो गया लगभग प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर
1.67 into ten to the power minus twenty four gram, या फिर अगर किलोग्राम में लिखना है तो कितना हो जाएगा, 1.67 into ten to the power minus twenty seven kilogram. तो ये हो गया न्यूट्रॉन का द्रव्यमान। और न्यूट्रॉन पर कोई भी आवेश नहीं होता है, अर्थात न्यूट्रॉन क्या होता है, उदासीन कण होता है। ठीक है, तो इतना हमें समझ में आ गया। और इसी से हमको एक बात और भी मालूम पड़ गई कि क्यों हीलियम के एटम में या फिर क्यों अन्य तत्वों के परमाणुओं के जो द्रव्यमान होते हैं वे केवल इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के द्रव्यमानों से नहीं बनते हैं, जबकि किसकी मौजूदगी भी होती है, न्यूट्रॉन्स की भी मौजूदगी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये फोर एटॉमिक मास यूनिट जो हीलियम परमाणु का द्रव्यमान आ रहा था वो किस वजह से आ रहा था, क्योंकि नाभिक में क्या उपस्थित है, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन। तो टोटल मिला के कितने का द्रव्यमान बन जाएगा, चार इकाई का द्रव्यमान बन जाएगा। और चार इकाई का द्रव्यमान किसके बराबर हो जाएगा, जब आप चार को गुणा कर देंगे 1.67 into ten to the power minus twenty seven kilogram से। ठीक है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर एटॉमिक मास यूनिट की, ये आ जाएगी Six point six into ten to the power minus twenty four gram, या फिर अगर किलोग्राम में बदलना है तो हम क्या करते हैं, थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं, और जब थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ten to the power minus twenty seven kilogram. तो यहाँ पर लिख लेते हैं six point six into ten to the power minus twenty seven kilogram. तो ये हो गई फोर एटॉमिक मास यूनिट की वैल्यू ग्राम और किलोग्राम में। ठीक है, तो हम लोग अब न्यूट्रॉन को परिभाषित करते हुए क्या बोल सकते हैं? हम कह सकते हैं कि परमाणु के नाभिक में उपस्थित एक उदासीन मूल कण। ये बात याद रखनी है कि जो न्यूट्रॉन है वे क्या होते हैं, उदासीन होते हैं, उन पर कोई आवेश नहीं होता है। ठीक है, जिसका द्रव्यमान 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty four gram होता है। वे क्या हैं? वे हैं न्यूट्रॉन। ठीक है, तो हम लोग समझ गए कि जो परमाणु होता है उसमें तीन अवपरमाण्विक कण या फिर परमाणु के घटक प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। अब आगे के लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि द्रव्यमान संख्या या मास नंबर क्या होता है। तब तक आप इतना अच्छे से पढ़ लीजिए और रिविजन करते रहिए।
रेडियो एक्टिवता की खोज या डिस्कवरी ऑफ रेडियो एक्टिविटी। देखिए, हम लोगों ने इससे पहले के लेक्चर्स में बात की कि थॉमसन या गोल्डस्टीन या फिर उन्हीं के जैसे और उनके सहकर्मी वैज्ञानिकों ने बहुत सारे प्रयोग किए, बहुत सारे अध्ययन किए और अपने अनुसंधान कार्यों के बेसिस पे उन्होंने धनावेश और ऋणावेशित कण को क्रमशः इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के रूप में खोज इत्यादि हुई। लेकिन अब ये रेडियो एक्टिवता या रेडियो एक्टिव पदार्थ या रेडियो एक्टिव कण क्या होते हैं और इनकी खोज किस प्रकार से हो गई, ये आज के लेक्चर में हम लोग जानेंगे। तो वर्ष अठारह सौ छियानबे या 1896 में एक फ्रेंच वैज्ञानिक थे हेनरी बेक्यूरल। ये जब कुछ प्रयोग कर रहे थे यूरेनियम लवण के साथ में, तो इन्होंने अचानक से एक घटना को प्रेक्षित किया या एक घटना हुई अचानक से, तो उसमें इन्होंने क्या पाया, जो कि पदार्थ इन्होंने लिया था, क्या नाम था उसका, यूरेनियम। तो ये जो यूरेनियम था ये एक टाइम पर उच्च ऊर्जा वाले विकिरण उत्पन्न कर रहा था। अब जो ये उच्च ऊर्जा वाले विकिरण होते हैं या उच्च ऊर्जा वाले कण होते हैं या किरणें होती हैं, ये इतनी तीव्र होती हैं कि ये ठोस को आर पार कर सकती हैं। ये कुछ पदार्थों में प्रतिदीप्ति अर्थात जिंक सल्फाइड जैसे फ्लोरेसेंट पदार्थों में ये प्रतिदीप्ति यानी कि चमक उत्पन्न कर सकती हैं और इसी प्रकार से ये वायु को आयनित भी कर सकती हैं और फोटोग्राफिक प्लेट को भी प्रभावित करती हैं। तो इस प्रकार से हुई रेडियो एक्टिवता की खोज।
कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो अपने आप ही उच्च ऊर्जा विकिरणें उत्पन्न करने लगते हैं और ये केवल यूरेनियम ही नहीं करता है, इसके साथ साथ रेडियम, थोरियम और पोलोनियम जैसे तत्व भी इसी प्रकार के विकिरण उत्सर्जित करते हैं। तो आइए देखते हैं कि रेडियो एक्टिवता को हम किस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं कि किसी रेडियो एक्टिव या रेडियोधर्मी पदार्थ से उच्च ऊर्जा की कुछ विशिष्ट विकिरणों के स्वतः उत्सर्जन की घटना ही रेडियो एक्टिवता या फिर रेडियोधर्मिता कहलाती है। तो जो ये रेडियोधर्मी पदार्थ होते हैं उनके उदाहरण मैंने आपको दिए क्या-क्या, जैसे यूरेनियम, रेडियम, थोरियम, पोलोनियम इत्यादि। और इन्हीं से जो कण या किरणें उत्पन्न होंगी उन्हें हम क्या बोलेंगे, रेडियो एक्टिव कण या फिर रेडियो एक्टिव किरणें। तो जो इन पदार्थों से रेडियो एक्टिव किरणें उत्पन्न होती हैं उनके अभिलाक्षणिक गुणों को या फिर विशेषताओं को जानने के लिए भी कुछ ऑब्जर्वेशंस की गई, जैसे कि यूरेनियम जो कि एक रेडियो एक्टिव तत्व है या पदार्थ है, इसे रखा गया सीसे के गुटके के कैविटी में या गुहिका में, ठीक है, और इससे जो उत्सर्जित विकिरण थी जो ये स्वतः ही उत्सर्जित कर रहा है उस पर विद्युत क्षेत्र को आरोपित किया गया। जो ये आपको प्लेटें दिख रही हैं, धनात्मक और ऋणात्मक प्लेट, ये क्या दर्शा रही हैं, विद्युत क्षेत्र को दर्शा रही हैं। कहाँ पर? इस रेडियो एक्टिव तत्व से उत्सर्जित होने वाली विकिरणों पर, ठीक है। और ये है फोटोग्राफिक प्लेट। इस फोटोग्राफिक प्लेट पर ही हम लोग जो प्रेक्षण हमें प्राप्त होंगे उनके बारे में चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से ये विकिरण प्रभावित करते हैं फोटोग्राफिक प्लेट को, ठीक है। तो हम लोगों को इस प्रकार से तीन तरह के जो किरणें हैं, जो रेडियो एक्टिव किरणें हैं या विकिरण हैं, वह देखने को मिले। उनको क्रमशः हम लोग अल्फा कण, बीटा कण और गामा कण बोलते हैं। तो जो ये अल्फा कण आपको नजर आ रहे हैं ये किस साइड को हैं? ये हैं ऋण आवेश की तरफ को, है ना। और जो ये बीटा कण है ये किधर साइड को है? ये विक्षेपित हैं धनात्मक आवेश की तरफ। और ये जो गामा कण है ये जा रहे हैं सीधे, ठीक है। अर्थात ये जो गामा किरण है ये विक्षेपित नहीं हुई है। अब आप एक बात तो सोच पा रहे होंगे कि जो कण ऋणात्मक आवेशों की तरफ विक्षेपित हुए हैं या आकर्षित होते हैं वे कण कैसे होने चाहिए? वे होने चाहिए धनात्मक कण।
और जो ये बीटा कण हैं जो धनात्मक आवेश की तरफ को विक्षेपित हुए हैं, ये क्या होने चाहिए? ये होने चाहिए ऋणात्मक कण। और जो कहीं भी विक्षेपित नहीं हुए हैं, इसका ये मतलब है कि ये उदासीन है, है ना? ना ही ये धनात्मक आवेश की तरफ आकर्षित हो रहे हैं और ना ही ऋणात्मक आवेश की तरफ आकर्षित हो रहे हैं। तो इन कणों की विशेषताओं के बारे में हम लोग कॉपी में भी नोट करते हैं। तो जो ये अल्फा कण होते हैं, ये किधर की तरफ विक्षेपित हुए थे? ये विक्षेपित हुए थे ऋणावेश की तरफ। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि ये कण क्या होने चाहिए? धन आवेशित कण होने चाहिए। ठीक है, तो एक प्रेक्षण तो हमको ये प्राप्त हो गया। दूसरा गुण इन कणों का यह है कि इन पर दो इकाई धनावेश होता है। दो इकाई धनावेश का क्या मतलब है? किसी भी कण पर कितना आवेश होता है?
हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन की खोज और प्रोटॉन की खोज
यानी कि धनात्मक और ऋणात्मक आवेश में ये बात देखी थी। कितना आवेश होता है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो दो इकाई धनावेश का क्या मतलब है? दो गुणा एक दशमलव छह गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम। और ये किसके बराबर हो जाएगा? ये बराबर हो जाएगा 3.2 point two into ten to the power minus nineteen coulomb के।
तो इसका मतलब है जो अल्फा कण है उन पर आवेश कितना होता है? तीन दशमलव दो गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम। साथ ही साथ इससे जो इसका द्रव्यमान प्राप्त हुआ वह प्राप्त हुआ फोर एटमिक मास यूनिट के बराबर या फिर चार एकीकृत द्रव्यमान इकाई के बराबर। साथ ही साथ बाद में ये पाया गया कि जो अल्फा कण होते हैं वे वस्तुतः हीलियम टू पॉजिटिव आयन या फिर हीलियम के नाभिक के समान ही होते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब है कि हम अल्फा कणों को किसके रूप में देख सकते हैं? हीलियम के नाभिक के समान रूप में या फिर हीलियम टू पॉजिटिव आयन के जैसे, दोनों एक ही बात है। ठीक है, तो हम लोगों ने इसको नोट कर लिया। अब हम बात करेंगे बीटा कणों की। तो जो ये बीटा कण थे ये किस तरफ आकर्षित हुए? ये आकर्षित हुए धनावेश की तरफ, है ना, या फिर धनात्मक प्लेट की तरफ। तो इसका मतलब है कि ये कौन से आवेश के कण होने चाहिए? ये होने चाहिए ऋण आवेशित कण, क्योंकि ये किस तरफ आकर्षित हो रहे हैं? ये आकर्षित हो रहे हैं धनावेश की तरफ, है ना। तो विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, इसलिए बीटा कण कहलाए ऋणावेशित कण।
और जो इन पर आवेश है या द्रव्यमान है, वे दोनों ही इलेक्ट्रॉनों के आवेश और द्रव्यमान के ही समान था। अर्थात जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, उन पर आवेश कितना होता है? उन पर आवेश होता है लगभग 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb के बराबर, ठीक है? और साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान कितना होता है? तो इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान होता है लगभग 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram के। ये सब हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस भी किया है है ना? और बीटा कणों को इलेक्ट्रॉन के गतिमान पुंज भी कहा जाता है, ठीक है? तो हम लोगों ने अल्फ़ा कण और बीटा कण के अभिलाक्षणिक गुण देख लिए। अब हम बात करेंगे गामा कणों की। तो अब देखिए, जो ये गामा कण या गामा किरणें थी, ये विक्षेपित ही नहीं हुई, तो इसलिए ये क्या कही गई? उदासीन कही गई, ठीक है? तो इसलिए इन पर जो आवेश है वह क्या था? वह भी नगण्य माना गया, अर्थात इन पर कोई आवेश नहीं है, क्योंकि ना ही ये ऋणात्मक आवेश की तरफ़ आकर्षित हो रही हैं और ना ही ये धनात्मक आवेश की तरफ़ आकर्षित हो रही हैं। तो ये हो गई आवेश रहित। इनका जो द्रव्यमान था वह भी नगण्य पाया गया, ठीक है। और इस प्रकार से इन तीनों ही जो किरणें थी, रेडियो एक्टिव किरणें थी या विकिरण थे, अल्फा बीटा गामा के रूप में हमने तीनों के बारे में जान लिया।
यहीं पर एक बात हम लोग और जान लेते हैं कि जो भेदन क्षमता होती है इन तीनों ही विकिरणों की या इन तीनों ही किरणों की, अर्थात अल्फ़ा किरण, बीटा कण और गामा किरणों की, तो सबसे अधिक जो भेदन क्षमता होती है वह होती है गामा किरणों की, जो कि अल्फ़ा किरणों की भेदन क्षमता से लगभग हज़ार गुना अधिक होती है। उसके बाद भेदन क्षमता सेकंड नंबर पर होती है बीटा किरणों की, जो कि अल्फ़ा किरणों से लगभग 100 गुना अधिक भेदन क्षमता रखते हैं। इन तीनों ही किरणों में सबसे कम जो भेदन क्षमता होती है वह होती है अल्फ़ा किरणों की, ठीक है।
तो इस प्रकार से हम लोगों ने रेडियो एक्टिवता, रेडियो एक्टिव पदार्थ और रेडियो एक्टिव कणों के बारे में अच्छे से समझ लिया। अब अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे थॉम्सन के परमाणु मॉडल के बारे में। तब तक आप इतना अच्छे से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए और रिवीजन करते रहिए।
अपने पाठ के बाकी वीडियोस देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर से मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए VidyaSaar. आप चाहें तो हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं www.vidyasaar.com। यहाँ पर आपको केवल अंग्रेज़ी के नहीं, विज्ञान और गणित के वीडियोस भी देखने को मिलेंगे। तो फिर बाकी वीडियोस के लिए मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलते हैं।